नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Dhananjay Mishra पर। आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है dhananjay mishra। दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे 21 अक्टूबर से संबंधित महत्वपूर्ण current affairs के बारे में। तो आइए इस सीरीज को स्टार्ट करते हैं। इस सीरीज का पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में कहाँ पर काती बिहू फेस्टिवल को धूमधाम से मनाया गया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, असम। अभी हाल ही में असम में काती बिहू फेस्टिवल को धूमधाम से मनाया गया है। काती बिहू को कंगाली बिहू यानी गरीबों के त्यौहार के नाम से भी जाना जाता है। यह जो है कि अक्टूबर के मध्य में मनाया जाता है, जब नई फसल तैयार होती है और किसानों का जो भंडारण होता है वो धीरे-धीरे समाप्त होता है, तो मध्य अक्टूबर के बीच में इसको मनाया जाता है। अब असम में मनाया गया है तो असम के बारे में देख लेते हैं। असम की राजधानी दिसपुर है। असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल हैं। असम के राज्यपाल जगदीश मुखी हैं। असम में लोकसभा सीटों की संख्या 14 है। राज्यसभा सीटों की संख्या 7 है। विधानसभा सीटों की संख्या 126 है और असम में कुल 33 जिले हैं। काजीरंगा, मानस, नामेरी, ओरंग, दिहंग पटकाई ये सभी असम के नेशनल पार्क हैं। धेमाजी जिले में स्थित पोवा रिजर्व फॉरेस्ट को वन्य जीव अभ्यारण्य में तब्दील किया गया है। ये भी आपका असम में ही स्थित है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न है, हाल ही में आईआईटी मद्रास के स्टार्टअप ने कहाँ के डेयरी किसानों के लिए मुँह पे पेमेंट प्लेटफॉर्म की शुरुआत की है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, राजस्थान। अभी हाल ही में आईआईटी मद्रास के स्टार्टअप ने राजस्थान के डेयरी किसानों के लिए मुँह पे पेमेंट प्लेटफॉर्म की शुरुआत किया है। इसमें डेयरी अधिकारियों के द्वारा किसानों के दूध के पैसे को डायरेक्ट किसानों के बैंक अकाउंट में भेजा जाएगा, जिससे किसानों के बचत में वृद्धि होगी। अब राजस्थान में किया गया है तो राजस्थान के बारे में देख लेते हैं। राजस्थान की राजधानी जयपुर है। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हैं। राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्र हैं। राजस्थान में लोकसभा सीटों की संख्या 25 है। राज्यसभा सीटों की संख्या 10 है। विधानसभा सीटों की संख्या 200 है और राजस्थान में कुल 33 जिले हैं। केवलादेव घाना पक्षी विहार, रणथंभौर और सरिस्का वन्यजीव अभ्यारण्य ये भी आपका राजस्थान में ही स्थित है।
अभी हाल ही में राजस्थान ने स्वास्थ्य मित्र नियुक्त किया है। आयु एवं सेहत साथी ऐप को भी राजस्थान सरकार ने ही लॉन्च किया है। स्माइल ई लर्निंग प्लेटफॉर्म की शुरुआत भी राजस्थान सरकार के द्वारा किया गया है। और दूध के प्रोडक्ट जितने हैं उनके सिक्योरिटी के लिए प्योर फॉर श्योर अभियान का शुभारंभ भी राजस्थान सरकार के द्वारा किया गया है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। तीसरा प्रश्न है कि एशिया पावर इंडेक्स 2020 में भारत ने कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, चौथा। अभी हाल ही में एशिया पावर इंडेक्स 2020 जारी किया गया है, जिसमें भारत ने चौथा स्थान प्राप्त किया है। इस इंडेक्स में प्रथम स्थान पर अमेरिका है, दूसरे स्थान पर चीन है और तीसरे स्थान पर जापान है और भारत चौथे स्थान पर है। इस इंडेक्स को सिडनी स्थित लोवी इंस्टीट्यूट के द्वारा जारी किया जाता है और इसमें कुल 26 देश शामिल थे। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। चौथा प्रश्न है, हाल ही में पहली बार आईएसए सौर पुरस्कार दिया गया है, यह कितने श्रेणियों में दिया गया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, तीन। अभी हाल ही में पहली बार आईएसए पुरस्कार सौर पुरस्कार दिया गया है और यह तीन श्रेणियों में दिया गया है। पहली श्रेणी है विश्वेश्वरैया पुरस्कार। यह आईएसए के चार क्षेत्रों में से प्रत्येक में अधिकतम सौर क्षमता का इस्तेमाल करने वाले देशों को प्रदान किया जाता है। इस बार जापान और नीदरलैंड को यह पुरस्कार प्रदान किया गया है। दूसरा श्रेणी है कल्पना चावला पुरस्कार। यह सौर ऊर्जा के क्षेत्र में काम करने वाले वैज्ञानिकों और इंजीनियरों को उत्कृष्ट कार्य के लिए प्रदान किया जाता है। और तीसरा श्रेणी है दिवाकर पुरस्कार। यह उन संगठनों और संस्थानों को दिया जाता है जो दिव्यांग लोगों के हित में काम करते हैं। आईएसए का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल सोलर अलायंस। आईएसए का स्थापना 2015 में हुआ था और आईएसए का हेडक्वार्टर गुरुग्राम हरियाणा में स्थित है। दोस्तों, अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम के लिंक पर क्लिक करके आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं या टेलीग्राम पर study with Dhananjay Mishra search करके भी आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा तथा बेल आइकन को अवश्य दबा लीजिएगा। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। पांचवा प्रश्न है, हाल ही में डेनमार्क ओपन 2020 का खिताब किसने जीता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों।
अर्थात नोजामी ओकुहारा और एंडर्स एटोनसेन। इन दोनों लोगों ने डेनमार्क ओपन 2020 का खिताब जीता है। वीमेन सिंगल का खिताब नोजोमी ओकुहारा ने कैरोलिना मारिन को हराकर जीता है और मेन सिंगल का खिताब एंडर्स एंटोनसेन ने रैमसस जोमके को हराकर अपने नाम खिताब को किया है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। छठवां प्रश्न है, मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने गृह सचिव अजय कुमार भल्ला का कार्यकाल कब तक के लिए बढ़ा दिया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए 2021। अभी हाल ही में मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने गृह सचिव अजय कुमार भल्ला का कार्यकाल 2021 के लिए बढ़ा दिया है। 30 नवंबर 2020 को अजय कुमार भल्ला का कार्यकाल समाप्त हो रहा था। अब यह 22 अगस्त 2021 तक अपने पद पर बने रहेंगे। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। सातवां प्रश्न है, हाल ही में द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास स्लिनेक्स ट्वेंटी का शुभारंभ हुआ है, यह किसके बीच संपन्न होता है? तो इसका सही उत्तर है option number B, Bharat Sri Lanka. अभी हाल ही में द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास स्लिनेक्स ट्वेंटी का शुभारंभ हुआ है। यह भारत और श्रीलंका के मध्य संपन्न होता है। इस समुद्री अभ्यास स्लिनेक्स ट्वेंटी का आठवां संस्करण है। यह 19 से 21 अक्टूबर के बीच श्रीलंका के त्रिंकोमाली में संपन्न होगा। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। आठवां प्रश्न है, हाल ही में किसने दो मिलियन क्रेडिट कार्ड जारी करने का निर्णय लिया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, पेटीएम। अभी हाल ही में पेटीएम ने घोषणा किया है कि वह दो मिलियन क्रेडिट कार्ड जारी करेगा। यह अगले 12 से 18 महीनों में जारी किया जाएगा। पेटीएम का स्थापना 2010 में हुआ था। पेटीएम का हेडक्वार्टर नोएडा में स्थित है और पेटीएम के संस्थापक और सीईओ विजय शेखर शर्मा हैं। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। नौवां प्रश्न है, हाल ही में आयुष्मान सहकार योजना का शुभारंभ किसने किया है? तो इसका सही उत्तर है option number A, Narendra Singh Tomar. केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के द्वारा आयुष्मान सहकार योजना का शुभारंभ किया गया है। इस योजना का उद्देश्य मुख्य रूप से ग्रामीण क्षेत्रों में स्वास्थ्य सेवाओं में परिवर्तन लाना है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। दसवां प्रश्न है, हाल ही में विश्व सांख्यिकी दिवस कब मनाया गया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, 20 अक्टूबर। अभी हाल ही में 20 अक्टूबर को विश्व सांख्यिकी दिवस के रूप में मनाया गया है और प्रत्येक वर्ष 20 अक्टूबर को विश्व सांख्यिकी दिवस के रूप में मनाया जाता है। विश्व सांख्यिकी दिवस 2020 का थीम है connecting the world with data we can trust. एक बार फिर से विश्व सांख्यिकी दिवस 2020 के थीम को दोहराते हैं तो थीम है connecting the world with data we can trust. आइए अब कल के प्रश्न को देखते हैं, जिसका सही उत्तर बहुत से लोगों ने कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताया है। तो कल का प्रश्न था कि हाल ही में मिशन शक्ति कार्यक्रम की शुरुआत किसने किया है? तो इसका सही उत्तर था option number D, Uttar Pradesh. अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा मिशन शक्ति कार्यक्रम की शुरुआत किया गया है और इस प्रश्न का सही उत्तर देने वालों का नाम इस प्रकार है: रितु ओझा जी, संजू पाल जी, सर्वेश काजी जी, सुनील कुमार जी, प्रीतेश शर्मा जी, अमित कुमार जी, इंद्रासन जी, जितेंद्र कुमार जी, आशीष सिंह जी, संदीप जी, इंफॉर्मेशन ऑफ पॉलिटेक्निक और सनी म्यूजिकल ऑफिशियल। आइए अब आज का प्रश्न देखते हैं, जिसका सही उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। तो आज का प्रश्न है, हाल ही में डीडीसीए के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो इसका ऑप्शन दिया गया है और इसका सही उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा तथा दोस्तों में शेयर कीजिएगा। उम्मीद करते हैं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको आसानी से समझ में आई होगी, किसी प्रकार के कठिनाइयों का सामना नहीं करना पड़ा होगा। ऐसे ही वीडियो प्राप्त करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तथा बेल आइकन को अवश्य दबा लीजिएगा, ताकि मेरे द्वारा दी गई जितनी भी महत्वपूर्ण वीडियो की अपडेट होती है वो आप तक सही समय पर और आसानी से पहुंचता रहे। आज के लिए इतना ही, दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।